अगर आप चाहते हैं मीडिया में अपना करियर बनाना, रिपोर्टर, राइटर या फिर एडिटर बनना, तो आज ही संपर्ख करें, आज है रमजाजर में नमस्कार आप देख रहे हैं, आरजे रमजाजर और मैं हूँ पुखराज सेंग एक बार फिर मस्तोरिक शेत्र में स्कूल खोलते ही सिक्षकों की मनमानी सामने आई है शाषण ने कुरूना गाइडलाइन के साथ स्कूल तो जरूर खोल दिया, परन्तु यहाँ प्रधान पाठक समेथ सिक्षक कई घंटा लेट पहुँच रहे हैं मामला मस्तोरिक के 29 डी प्रात्मिक शाला का है, जहाँ प्रधान पाठक और सिक्षक प्रते एक दिन एक घंटा लेट ही स्कूल आते हैं स्कूल में कुल 45 बच्चे पढ़ते हैं, प्रात्मिक साला में कीचोड और घने जाडियां हैं ऐसे में बच्चों के सामने जहरीले सापों का खत्रा बना हुआ है, जबकि शासन ने मरम्मत और सफाई के लिए 21,000 उपे दिये हैं बावजू तीन दिन बार भी सफाई नहीं हुई, किचन शेट पर लगा है ताला एक बार फिर मस्तूरिक शेत्र में स्कूल खुलते ही सिक्षकों की मनमानी सामने आई है शासन ने कुरूना गाइडलाइन के साथ स्कूल तो खोल दिया है, स्कूल खुलने का समय दस बजे से चार बे तक रखा गया है लेकिन बिनोरी डी प्रात्मिक शाला के प्रधान पाठक समेत सिक्षक एक घंटा लेट पहुंसते हैं लगभग दो साल बार स्कूल खुलने से बच्चों में उत्साह तो जरूर है और समय पर बच्चे स्कूल भी पहुंच जाते हैं लेकिन सिक्षक नहीं रहते इसकूल बंद रहने की वज़ा से बच्चे घंटों बाहर ही खड़े रहकर इसकूल के खुलने का इंतजार करते हैं विभाग ने स्वच्चता को ध्यान में रखकर शाला विकास फंड में मरम्मत और सफाई के लिए 21,000 रुपे की रासी भी भेजा था लेकिन प्रधान पाठक की लापरवाही से अब तक ना तो मरम्मत हुआ है और ना ही साब सफाई ऐसे में पालकों के सामने कोरुना के साथ साथ जहरीले जिवजन्तूओं का डर इस बरसाती मौसम में बन पड़ा है बराल खबर के प्रशारा रुपरान अब यह देखने माली बात होगी कि क्या किसी प्रकार से सिक्षविभाग के द्वरा लापरवाह सिक्षकों और प्रधान पाठक की उपर किसी प्रकार की कारवाई की जाती है या फिर ऐसे ही लापरवाहों के बीच मासूम बच्चे जहरीले जीवजन्तूओं का डंस सहने का इंतजार करते रहेंगे मस्तूरी से रविंद्र टेंडन की रिपोर्ट आर जे रमजाजर आपके पास पहुँचेंगे और आप निर्वार तरीके से चैनल के माद्यम से सारे खबर सबसे पहले देख सकते हैं नमस्कार